नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। पेट के एग्जाम के लिए जैसे कि हम आपको प्रैक्टिस सेट नंबर टू जो है वो करा रहे हैं, तो इससे पहले हमने इसका पहला पार्ट देखा था, स्टार्टिंग के 25 प्रश्न, साइड में आई बटन में पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। आज हम इसका देखेंगे पार्ट नंबर जो है वो दूसरा, जिसमें हम विज्ञान, अंक गणित, हिंदी, अंग्रेजी और रीजनिंग, ये पांच पोर्शन देखेंगे। पांच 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 नंबर के सभी पोर्शन जो है वो आते हैं। टोटल 25 प्रश्न के हम यहाँ पर प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर 26 से, क्योंकि 25 तक हम प्रश्न पहले पार्ट में देख चुके थे। प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषण का एक जैव सूचक है? फर्न, लाइकेन, मनी प्लांट या फिर अमरबेल। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका काफी पूछा जाता है। तो बताइए इनमें से कौन सा आपका ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। वायु प्रदूषण जो है उसका एक जैव सूचक के रूप में किसे जो है हम जानते हैं। तो आंसर की बात करते हैं ऑप्शन एबीसीडी में से आपका ऑप्शन बी वाला यहाँ पर लाइकेन बिल्कुल सही होगा। लाइकेन प्रकृति और मनुष्य के जीवन में दोनों में ही आप कह सकते हैं महत्वपूर्ण है। लाइकेन की अगर बात करें तो दो पूर्णतः भिन्न प्रजातियां, शैवाल और कवक, शैवाल और कवक, इससे जो है बना एक द्वैध पादप होता है। और SO2 के अगर संपर्क में आ गया तो ये पौधा जो है वो मर जाता है SO2 के संपर्क में आने पर। और जो शैवाल और कवक हैं ये दोनों आपस में सहजीविता जो है उसके संबंध को प्रदर्शित करते हैं, यानी एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं। और वायु प्रदूषण के एक जैव सूचक के रूप में भी लाइकेन को जो है हम जानते हैं। 27 नंबर प्रश्न देखते हैं। ये वाला प्रश्न मैंने पिछले वाले पार्ट में पूछा भी था। तो बताइए लार निम्नलिखित में से किसके पाचन में सहयोग करती है? चार ऑप्शन है, स्टार्च, प्रोटीन, रेशे, वसा। बताइए कौन सा इनमें से सही होगा? लार इनमें से किसके पाचन में जो है वो सहयोग करती है? आंसर की बात करते हैं ऑप्शन एबीसीडी में, तो आपका स्टार्च बिल्कुल सही होगा। भोजन जो है उसके जैसे ही मुख में जाता है उसमें अंतर्ग्रहण के बाद ही जो लार ग्रंथियां होती हैं उनके द्वारा आप देखते हैं जो भी आप कुछ खा रहे होते हैं उसमें पूरा मिल जाती है। तो लार ग्रंथियों द्वारा स्रावित जो लार है वो दांतों द्वारा जो भी पीसा भोजन जाता है उसमें अच्छी तरीके से मिल जाता है। और लार में अगर बात करें तो दो प्रकार के एंजाइम आपको देखने को मिलते हैं, एक का नाम है टायलिन और एक का नाम है आपका लाइजोजाइम। लाइजोजाइम।
इनमें से जो टाइलिन है ये भोजन में उपस्थित जो स्टार्च होता है, जिसको हम मंड भी कहते हैं, इसको माल्टोज, ऊपर लिख देते हैं यहाँ पर, इसको माल्टोज शर्करा जो है उसमें अपघटित करता है। माल्टोज शर्करा जो है उसमें अपघटित करता है। और फिर जो माल्टोज नामक एंजाइम है ये माल्टोज शर्करा को ग्लूकोज में परिवर्तित जो है वो कर देता है। और लाइसोसोम जो है इसकी बात करें तो ये जीवाणुओं को नष्ट करता है। तो इस टाइप से लार किसके पाचन में सहयोग करती है? तो स्टार्च यानी कि मंड जो है इसके पाचन में सहयोग करती है। 28 नंबर प्रश्न है कि पृथ्वी की आयु का मापन इनमें से किस विधि द्वारा किया जाता है? कार्बन डेटिंग विधि, जैव तकनीक विधि, जैव घड़ी विधि या फिर यूरेनियम विधि। चार ऑप्शन दे रखे हैं, बताना है आपको इनमें से कौन सा सही होगा। पृथ्वी की आयु का मापन इनमें से किस विधि के द्वारा जो है वो किया जाता है? आंसर की बात करते हैं ऑप्शन एबीसीडी में से, तो आपका ऑप्शन यूरेनियम विधि जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। पृथ्वी जो है, यहाँ पर कुछ लोग जो है ए वाले ऑप्शन के साथ भी जो है वो कंफ्यूज हो सकते हैं, जो कि कार्बन डेटिंग विधि लिखा हुआ है। देखिए, पृथ्वी की जब आयु की बात होगी तो इसके मापन की जो सबसे अच्छी विधि होती है वो होती है यूरेनियम विधि। और कार्बन जो डेटिंग विधि होती है इससे पौधों की उम्र का पता लगाया जाता है। पौधों की उम्र का पता अगर पूछा जाए किससे लगाया जाता है, तो ये कार्बन डेटिंग पद्धति जो है आपका होगा। और जो जैव तकनीक विधि है इसको बताइए, तो जैव तकनीक विधि जो है इसके द्वारा जो वनस्पतियां होती हैं या जो जैविक तत्व होते हैं उनके उन्नतिकरण के लिए प्रयोग जो है वो ये तकनीक की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं 29 कि इनमें से किसके निर्माण में फिनॉल का यूज किया जाता है। चार ऑप्शन है पीवीसी, नायलॉन, पॉलीस्टाइरीन या फिर बेकेलाइट। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। आपको बताना है कि किसके निर्माण में फिनॉल का यूज जो है वो किया जाता है, पीवीसी, नायलॉन, पॉलीस्टाइरीन या फिर बेकेलाइट। आंसर की बात करते हैं ऑप्शन एबीसीडी में, तो आपका डी वाला ऑप्शन यहाँ पर बेकेलाइट जो है बिल्कुल सही होगा। तो फिनॉल जो है इसका यूज किस में किया जाता है, किसके निर्माण में? बेकेलाइट जो है इसके निर्माण में जो है वो किया जाता है। और बेकेलाइट जो है इसके बारे में एक पॉइंट आप ये याद रख सकते हैं, जो फॉर्मेल्डिहाइड है उसके परस्पर अभिक्रिया द्वारा जो है प्राप्त होता है। अब इससे बनता क्या क्या है, तो जो मग होते हैं, बाल्टी है, कंघी है, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जैसे कि स्विच प्लग हो गया, ये सभी जो है वो बनाने में यूज किया जाता है।
तीस नंबर प्रश्न आपका बहुत ही ज्यादा रिपीट होता है और इंपॉर्टेंट तो है ही आपका कि आकाश नीला दिखाई देता है, इसका क्या रीजन होता है? प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है ऐसा, हवा के प्रकीर्णन के कारण होता है, या फिर धूल के जो कण होते हैं उनके प्रकीर्णन के कारण होता है, या फिर जो पानी है उनके कणों के प्रकीर्णन के कारण होता है। चार ऑप्शन है, बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक भी सभी लोग अवश्य करते रहिएगा और लोगों के साथ शेयर करते रहिएगा और लोग भी अच्छे से अच्छी प्रैक्टिस जो है वो करते रहें। तो चलिए आंसर की बात करते हैं। तो आकाश नीला दिखाई देता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। बस आपको यहाँ पर यह जरूर ध्यान रखना है घटना, क्योंकि यहाँ पर तो प्रकीर्णन चारों में ही ऑप्शन में दे दिया गया है। वैसे अधिकतर जो आता है तो वहां पर प्रकाश के ही और जो टर्म है उनका यूज कर लिया जाता है। तो आपका ए वाला ऑप्शन यहाँ पर सही होगा, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। तो जब सूर्य जो है उसका प्रकाश वायुमंडल में प्रवेश करता है तो प्रकाश वायुमंडल में उपस्थित जो धूल कण होते हैं ना उनके द्वारा अलग-अलग दिशाओं में फैल जाता है और इस प्रक्रिया को ही हम प्रकाश का प्रकीर्णन जो है वो कहते हैं, मतलब फैल जाना। अब एक प्रश्न ये पूछा जाता है किस रंग का प्रकीर्णन सबसे ज्यादा होता है, तो बैंगनी रंग। कौन सा रंग? बैंगनी रंग जो है इसका प्रकीर्णन जो है वो सबसे ज्यादा होने के कारण ही हमें आकाश नीला दिखाई देता है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि इसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है, तो लाल रंग जो है ये आपका प्रकीर्णन सबसे कम होने के कारण ही डूबता और उगता हुआ सूर्य हमें लाल दिखाई देता है। आपके दिमाग में कभी आया भी होगा, आपने देखा भी होगा, तो ये रीजन जो है इसका होता है। और कोई भी रंग जो है उसका जो प्रकीर्णन होता है वो किस पर डिपेंड करता है, उसकी तरंग दैर्ध्य पर जो है वो डिपेंड करता है। तरंग दैर्ध्य जो है इस पर निर्भर करता है। तरंग दैर्ध्य अगर कम होगी तो प्रकीर्णन अधिक होगा और अधिक तरंग दैर्ध्य जो है उसका प्रकीर्णन कम होगा। अगला देखते हैं इकतीस नंबर प्रश्न। यहां से हमारे मैथ के प्रश्न स्टार्ट हो रहे हैं। इकतीस नंबर प्रश्न है, चार दशमलव जीरो दो पांच का न्यूनतम भिन्न मान इनमें से किसके बराबर होगा? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, आपको कुछ करना ही नहीं है। चार दशमलव जीरो दो पांच आप लिखेंगे, दशमलव हटाएंगे, तीन जीरो नीचे लगाएंगे, दशमलव के बाद जितनी संख्या है उतने नीचे जीरो। अब इसको सॉल्व करेंगे, जो भी मान आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। आप इसे चाहें तो पच्चीस से काट सकते हैं डायरेक्ट, और चाहें तो आप इसे पांच की से भी काट सकते हैं। पच्चीस से काटेंगे तो नीचे जो है पच्चीस चौके सौ जीरो आएगा, ऊपर काटेंगे तो पच्चीस इक्यानवे पच्चीस इधर जाएगा तो छह बार में जाएगा, फिर एक एक सौ इकसठ बटे चालीस आपका ए वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा।
अगला देखते हैं प्रश्न। तो अगला प्रश्न देखते हैं थर्टी टू। प्रश्न आपका ये अच्छा काफी दे रखा है कि दो संख्याओं का गुणनफल आपको दे रखा है नौ हजार तीन सौ पचहत्तर और ये कहा गया है कि जब सबसे बड़ी संख्या का सबसे छोटी संख्या से विभाजन किया जाता है, विभाजित किया जाता है, तो भागफल हमें पंद्रह प्राप्त होता है। तो ये जो सेकंड लाइन लिखी हुई है इसी से ही आपको यह अंदाजा लगाना है कि आपको मानना क्या है एक्स वाई के फॉर्म में। लास्ट में ये पूछा गया है इन संख्याओं का योग भी ज्ञात कीजिए और चार ऑप्शन दे रखे हैं। अगर यहाँ पर डायरेक्ट योग ना पूछ करके संख्या पूछी गई होती तो एक पॉसिबिलिटी ये हो सकती थी कि आप ऑप्शन से ही प्रश्न को कर सकते थे, पर यहाँ पर योग पूछा है तो आप एक्स वाई मान के करेंगे तो ज्यादा जो है आपको आसान पड़ेगा। अभी कह रहे हैं जब सबसे बड़ी संख्या को सबसे छोटी संख्या से विभाजित करेंगे तो भागफल पंद्रह होगा, यानी कि अगर आप सबसे जो छोटी संख्या है उसको एक्स मान लीजिए, छोटी जो संख्या है उसको अगर आप एक्स मान लें और जो बड़ी संख्या है उसे आप पंद्रह के फॉर्म में यानी कि पंद्रह एक्स मान लें। अब ऐसी स्थिति हो सकती है कि अब बड़ी संख्या जो है इसको आप छोटी संख्या से भाग देंगे। देखिए यहाँ पर मैं आपको करके भी दिखाता हूँ, पंद्रह एक्स बटे एक्स, तो एक्स से एक्स कट जाएगा, क्या बचा, केवल पंद्रह बचा, तो भागफल पंद्रह प्राप्त होता है। यानी सबसे पहले आपने जो संख्या मानी वो हो गई छोटी संख्या एक्स और बड़ी संख्या पंद्रह एक्स। अब प्रश्न में कह रहा है कि दोनों संख्याओं का गुणनफल आपको नौ हजार तीन सौ पचहत्तर दे रखा है, यानी कि एक्स और फिफ्टीन एक्स, इसका गुणनफल कितना दे रखा है, तो आपको दे रखा है नौ हजार तीन सौ पचहत्तर। अब इसको आप सॉल्व करके यहाँ से x का मान निकालेंगे तो फिफ्टीन एक्स स्क्वायर हो जाएगा और इसका मान नौ हजार तीन सौ पचहत्तर, और यहाँ से जो फिफ्टीन है इससे आप नौ हजार तीन सौ पचहत्तर को काटेंगे तो काटने पर आपका यहाँ पर वैल्यू छः सौ पच्चीस आएगी। आगे इसको आप एक स्टेप सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर बराबर अगर 625 के है तो एक्स का मान क्या आ जाएगा, अंडर रूट में 625, और 625 किसका होता है, 25 का होता है, तो 25 गुणे पच्चीस छः सौ पच्चीस होता है। एक्स की वैल्यू आपको यहाँ से 25 जो है वो प्राप्त हो जाएगी। इसके बाद प्रश्न में ये पूछा गया है इन संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए, यानी छोटी संख्या x थी, बड़ी संख्या पंद्रह एक्स थी, तो योग कितना होगा, पंद्रह एक्स में एक एक्स जोड़ेंगे तो योग आपका हो जाएगा सोलह एक्स, यानी कि आपको सोलह एक्स का मान जो है वो निकालना है और x की वैल्यू हम 25 निकाल चुके हैं, यानी कि यहाँ पर सोलह गुणे पच्चीस करके आपका आंसर आएगा और सोलह को जब पच्चीस से गुणा करेंगे तो 400 जो है हमें प्राप्त होगा और 400 ही आपका ए वाले ऑप्शन में दे भी रखा है। इस टाइप से इस प्रश्न को आप कर सकते हैं। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न थर्टी थ्री। थर्टी थ्री प्रश्न है कि किसी संख्या के एक तिहाई और एक चौथाई के बीच का अंतर उसके वर्गमूल के बराबर है, तो संख्या आपको ज्ञात करनी है। अब इस टाइप का प्रश्न आप एक्स मान के भी कर सकते हैं, चाहे तो ऑप्शन से भी कर सकते हैं। ऑप्शन से कैसे करेंगे, आप जैसे 136 को ले लीजिए तो इसका एक तिहाई निकालिए और एक चौथाई निकालिए और दोनों का जो डिफरेंस है वो देखिए क्या 136 के वर्गमूल के बराबर होगा।
तो यहाँ पर आप 136 का अगर देखेंगे तो वर्गमूल दशमलव में समथिंग आता है, क्योंकि 144 का आपको पता है 12 का होता है, बहत्तर भी आपका दशमलव में ही होगा, क्योंकि एट एट जा सिक्सटी फोर, नाइन नाइन जा एट्टी वन, सेम एक चीज़ 120 में भी है। तो आप 144 पर ही डायरेक्ट चेक करके देख लीजिए। एक तिहाई इसका निकालेंगे 144 का, तो 144 बटे तीन करेंगे, तीन इकन्नम तीन, तीन तिया नहीं तीन चक्कू बारह, दो उधर जाएगा तो थ्री एट जा जो है आपका ट्वेंटी फोर आएगा। सेम चीज़ एक चौथाई निकालेंगे तो इसी प्रकार एक सौ चौवालीस बटे चार करेंगे तो वहाँ से मान आपका छत्तीस आ जाएगा। और प्रश्न में कह रहा है दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना आएगा, अड़तालीस में छत्तीस घटाएंगे तो बारह आएगा। और ये कह रहा है प्रश्न में कि वर्गमूल के बराबर है, यानी सभी शर्तें यहाँ पर फिट बैठ रही हैं, क्योंकि बारह एक सौ चौवालीस का जो वर्गमूल होता है वो बारह होता है, तो बी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इस टाइप से ऑप्शन से आप आसानी से कर सकते हैं। ये तो हो गया पहला तरीका। दूसरा तरीका ये हो सकता है आप इसे एक्स मान के करें, वो भी हम बता देते हैं। एक्स मान के आप कर सकते हैं कि यहाँ पर संख्या पूछी गई है, संख्या ज्ञात कीजिए, तो आप संख्या ही मान लीजिए, माना संख्या बराबर एक्स। फिर प्रश्न में कह रहा है किसी संख्या का एक तिहाई, तो संख्या तो हमने एक्स मान ली है, तो संख्या का एक तिहाई यानी कि एक्स बटे तीन और एक चौथाई यानी कि यहाँ पर भी एक्स बटे चार हो जाएगा। और अंतर की बात की जा रही है यानी कि माइनस, अंतर मतलब माइनस और एक्स बटे चार, इनका जो अंतर है वो कह रहा है कि इसके संख्या जो है इसके वर्गमूल के बराबर, तो संख्या हमने मांगनी थी एक्स और इसका वर्गमूल इस टाइप से लग जाएगा। तो ये प्रश्न में शर्त दे रखी है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो चार और तीन एलसीएम लेंगे तो बारह होगा और ऊपर आपका एक्स आएगा, यानी इधर हो जाएगा एक्स बटे बारह और इधर ऐसे ही रहेगा, यानी कि एक्स बटे बारह। ये चीज शॉर्ट में मैंने ऊपर लिख दी है, ऊपर आएगा तो आपका four x minus three x आएगा, उसको घटाने पर एक्स ही आएगा, क्योंकि चार और तीन का एलसीएम लेंगे तो बारह आएगा, एक बार तीन को देखेंगे तो चार बार में जाएगा तो फोर एक्स आएगा ऊपर की भी इसकी जगह पर, और उसके बाद माइनस में थ्री एक्स आएगा, फोर एक्स में से थ्री एक्स घटाएंगे तो एक्स आएगा, एक्स बटे बारह आएगा, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी अंडर रूट में एक्स। अब दोनों पक्षों का आप वर्ग कर देंगे तो इधर एक्स स्क्वायर अपॉन बारह और का स्क्वायर हो जाएगा और इधर जो है आपका एक्स से जो अंडर रूट है वो हट जाएगा, तो आपका कुछ इस प्रकार से ऊपर लिख देते हैं, तो एक्स स्क्वायर और बटे में आपका एक सौ चौवालीस बारह का और बराबर में एक्स, और स्क्वायर में जो एक्स है उस वाले से इधर वाला एक एक्स कट जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आपको सीधे एक सौ चौवालीस जो है यहाँ पर प्राप्त हो जाएगी। तो देखिए आया आपका बी वाला ही ऑप्शन एक सौ चौवालीस, बस ये थोड़ा सा प्रोसेस लेंदी है, पर इसको करने से क्या होगा कि किसी भी टाइप से प्रश्न आएगा आप कर ले जाएंगे। ऑप्शन में अगर थोड़ी सी चीजें बदल दी गई, संख्याओं का योग पूछ लिया गया, तो फिर आपको ऑप्शन से करने में दिक्कत हो सकती है, बाकी ऑप्शन समय आपका बहुत बचाता है। तो बी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न थर्टी फोर, कि एक व्यक्ति जो है उसका खर्च फरवरी और मार्च के महीनों में पाँच लाख रुपए जो है वो बढ़ गया। पाँच लाख नहीं, पचास हजार, क्योंकि चार जीरो लगे हुए हैं। इस टाइप से गिनेंगे, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, यानी कि पचास हजार रुपए बढ़ गया। यदि जनवरी में उसका खर्च पचास हजार रुपए था तो उसका जनवरी से मार्च तक जो है औसत खर्च आपको पूछा गया है, एवरेज निकालना है आपको। अब देखिए ये कह रहा है कि फरवरी और मार्च के महीनों में इतना बड़ा है, यानी जनवरी में उसका पाँच पचास हजार पहले से था और फरवरी में पचास हजार और बढ़ा, यानी एक लाख हो गया। फिर मार्च में पचास हजार और बढ़ा, यानी कि डेढ़ लाख हो गया। तो टोटल अभी तक कितना बढ़ा, एक लाख पचास हजार। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब पूछ रहा है उसका जनवरी से मार्च तक का एवरेज, तो मैंने क्या बताया था एवरेज में, पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो योग तो हमने पदों का कर लिया एक लाख पचास हजार, पदों की संख्या है तीन, यानी कि एक लाख पचास हजार में से आप तीन को डिवाइड कर दीजिए। या इस प्रश्न में थोड़ा सा और आपको एक पॉइंट ध्यान रखना पड़ेगा, वो पॉइंट ये है कि जनवरी से मार्च तक का आपको अलग से जोड़ना होगा, क्योंकि जो मैं टोटल आपको बता रहा हूं वो तो केवल मार्च का होगा। इस चीज को ऐसे समझिए, इसको रफ कर देते हैं। देखिए एक व्यक्ति का खर्च जनवरी में था आपका पचास हजार, तो यहाँ पर तो पचास हजार ही रहेगा, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। फरवरी में कितना हुआ, फरवरी में पचास हजार और बढ़ा, यानी कि फरवरी में अब उसका एक लाख हो गया है, एक दो तीन चार पांच, और मार्च में पचास हजार और बढ़ा, तो पहले जितना था उतना तो है ही है, और उसमें और बढ़ गया, यानी कि अब डेढ़ लाख हो गया है। तो एक पांच जीरो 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 इतना आपका टोटल जो है उसका वैल्यूम आएगा। और ये एवरेज निकालेंगे, इनको जोड़ने के बाद एवरेज निकालेंगे, तो तीनों को जोड़ेंगे तो पंद्रह दस पांच, टोटल तीन लाख आपका हो जाएगा। तीन लाख बटे तीन करेंगे तो एक लाख आपका आंसर हो जाएगा, ए वाला आपका ऑप्शन। यहाँ पर ये चीज अच्छी ध्यान देने वाली है। अगला प्रश्न देखते हैं और लास्ट मैथ का प्रश्न है पैंतीस नंबर। टोटल पांच प्रश्न इस टाइप से आते हैं और पांच प्रश्न आपको उसमें पैराग्राफ जो ग्राफ नहीं आता है वो जो मैंने आपको पिछले वाले प्रैक्टिस सेट वन में कराया था उसके रूप में देखने को मिलता है। तो पैंतीस प्रश्न आपका है कि किसी मिश्र धातु में पंद्रह प्रतिशत चांदी है और मिश्र धातु के किसी भार में यदि इक्यावन ग्राम चांदी है तो दूसरे धातु की मात्रा क्या होगी, ये आपका प्रश्न है। और 204 ग्राम, 340 ग्राम, 300 ग्राम, 289 ग्राम, इस टाइप से चार ऑप्शन दे रखे हैं। बताइए इनमें से कौन सा सही होगा। कोई भी प्रश्न मैथ का आप स्वयं से वीडियो को रोक कर खुद से भी प्रैक्टिस जो है वो कर सकते हैं। मेन यहाँ पर प्रैक्टिस ही ज्यादा जरूरी है। तो प्रश्न में आपसे कहा गया है कि किसी मिश्र धातु में 15% चांदी है और एक दूसरी धातु की बात की जा रही कि उसकी मात्रा कितना है। तो अगर टोटल 100%, हमेशा परसेंटेज आपका टोटल 100 होता है, अगर एक यहाँ पर परसेंटेज उसका दे रखा है, यानी कि मैं आपसे ये कहूँ कि एक ग्लास है, उसमें दो विलयन है, एक कोई पर्टिकुलर ए है, एक बी है। अगर ए का परसेंटेज आपको पता है तो बी का निकालने के लिए क्या करेंगे, टोटल में से आप जो है वो ए को घटा देंगे। तो 100% में से अगर 15% को घटाएँगे तो आपका 85% जो है वो आ जाएगा। जो ये 85% जो है ये दूसरा धातु जो है वो होगा। प्रश्न में कह रहा है मिश्र धातु के किसी भार में यदि इक्यावन ग्राम चांदी है, अब यहाँ पर जो ये 15% चांदी थी ये ग्राम में इस भी इसकी वैल्यू दे रखी है, यानी कि जो 15% है इसकी वैल्यू इक्यावन ग्राम के बराबर हो जाएगी, क्योंकि वो चांदी ही आपकी जो है दे रखी है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अगर 15% की वैल्यू इक्यावन है और प्रश्न में आपको पचासी परसेंट निकालना है तो उसके लिए एक परसेंट की वैल्यू निकाल लीजिए, इक्यावन बटे पंद्रह, और मल्टीप्लाइड में पचासी का निकालना है तो गुणे पचासी। इस टाइप से आप, मैंने एक साथ ही निकाल दिया, रुकिए अच्छा इसको एक स्टेप आगे बढ़ के सबसे पहले एक की निकालेंगे तो इक्यावन बटे पंद्रह आएगा, और अगर पचासी की निकालेंगे, पचासी परसेंट की वैल्यू ये एक परसेंट है, पचासी परसेंट की निकालेंगे तो इक्यावन बटे पंद्रह और मल्टीप्लाइड में एट्टी फाइव, इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो आपका आंसर जो है आपको प्राप्त हो जाएगा। तीन से पंद्रह और पचासी को काट लेंगे, उसके बाद तीन नहीं पांच से काट लेंगे, उसके बाद तीन से इस इक्यावन को काट देंगे तो आपका सत्रह गुणे सत्रह यहाँ से निकल कर आएगा, और सत्रह का स्क्वायर होता है टू एट्टी नाइन, तो डी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर आंसर जो है वो हो जाएगा। इस टाइप से इस प्रश्न को आप जो है वो कर सकते हैं। देखते हैं हमारा नेक्स्ट पोर्शन 36, 35 तक हमारे मैथ के प्रश्न थे। 36 प्रश्न आपका है कि पृथ्वीराज रासो किस कवि की रचना है। बहुत ही फेमस रचना है, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है। चार नाम दे रखे हैं, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो पृथ्वीराज रासो के रचयिता हैं चंद्र बरदाई। सी वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। ये रचना आपको एकदम रटी होनी चाहिए। और पृथ्वीराज रासो जो है रासो परंपरा का प्रतिनिधि और सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है। और अन्य जो रासो ग्रंथ है उनमें कौन कौन से आते हैं, तो जैसे आपका दलपति विजय है जो कि खुमान रासो जो है उसका उनका रासो ग्रंथ है, रचनाकार जो है उसके दलपति विजय है। रासो ग्रंथ है इनका खुमान रासो, शॉर्ट में मैंने लिख दिया है। इसी प्रकार जैसे कि नरपति नाल जो बी वाले ऑप्शन में दे रखा है, इनकी बात करें तो इनका रासो ग्रंथ है बीसल देव रासो, बीसल देव रासो। जगनिक बहुत ज्यादा पूछा जाता है, जगनिक जो है इस इनकी अगर बात करें तो इनका रासो ग्रंथ है परमाल रासो। जो ये जगनिक है ये रचनाकार हैं और ये जो परमाल रासो है ये रासो ग्रंथ है। और, और नल्ह सिंह करके जो है एक और हैं, ये जो है विजयपाल रासो। ये कुछ जो है आप अन्य जो रासो ग्रंथ हैं उनको याद रख सकते हैं। अगला थर्टी सेवन प्रश्न है, लोहा मानना मुहावरा जो है उसका क्या अर्थ होता है? पराजय स्वीकार करना, बुद्धिमान होना, श्रेष्ठता स्वीकारना या फिर शक्तिशाली बनना। तो बताइए इनमें से कौन सा सही होगा, आसान सा प्रश्न है। आंसर की बात कर लेते हैं तो आपका ऑप्शन सी वाला यहाँ पर जो है वो सही होगा, यानी कि श्रेष्ठता स्वीकारना। कहते नहीं कि एक पर्टिकुलर दो टीम के बीच मैच होता है और कोई बढ़िया प्रदर्शन करती है तो उसको ही लेकर बोला जाता है कि इस इस टीम ने उस टीम को जो है लोहा मनवा दिया, इस टाइप से एक लाइन के तौर पर। तो आपका सी वाला ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही होगा, श्रेष्ठता स्वीकार करना। पराजय स्वीकार करना जो यहाँ पर लिखा हुआ है, ये आपका घुटने टेकना जो है उसका अर्थ होता है। कहते नहीं कि घुटने टेक दिए इस टीम ने उस टीम के सामने, या और भी बहुत से संदर्भ में यूज होता है, मैं आपको एक नॉर्मल बता रहा हूँ। बुद्धिमान होना जो है उसके लिए यूज होता है आपका अक्ल का पुतला होना, ये भी आप याद रख सकते हैं। बुद्धिमान होना जो है उसके लिए अक्ल का पुतला होना, ये जो मुहावरा है उसका यूज किया जाता है। थर्टी एट प्रश्न आपका है, संधि विच्छेद चार दे रखी है आपको, धर्मात्मा का संधि विच्छेद जो है वो बताना है, कौन सा जो है यहाँ पर सही होगा। धर्म प्लस आत्मा, धर्म प्लस आत्मा, धर्मा प्लस तमा, या फिर धर्मा प्लस तमा। यहाँ पर धर्म अलग है, यहाँ पर अलग है। तो आंसर की बात करते हैं ऑप्शन ए बी सी डी में से, तो बी वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर धर्म प्लस आत्मा बिल्कुल सही हो जाएगा। धर्म प्लस आत्मा ये आपका कौन सी संधि है? तो दीर्घ संधि का उदाहरण जो है यहाँ पर दे रखा है। थर्टी नाइन प्रश्न है, आप निसंकोच चले जाओ, ये जो वाक्य दे रखा है इसकी त्रुटि आपको सुधारनी है, बताना है सही कौन सा होगा। तुम निसंकोच चले जाइए, आप निसंकोच चला जाओ, आप निसंकोच चले जाइए, या फिर आप निसंकोच चले जाइएगा। तो जाइएगा तो कभी नहीं होगा, जाइए तुम वर्ड के साथ मैच नहीं कर रहा है। सी वाला आपको क्लियर दिख रहा है, आप निसंकोच चले जाइए, बिल्कुल यही वाला आपका ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। आप जो है ये आदर सूचक जो है वो सर्वनाम है। अगला देखते हैं आपका चालीस नंबर प्रश्न। प्रश्न आपका है, आँखों के सामने घटित घटना, इस पर विश्वास तो करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर जो रेखांकित अंश दे रखा है इसके लिए एक शब्द बताइए। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द होते हैं, सेम वो यहाँ पर पूछा गया है। आँखों के सामने घटित घटना, इसको प्रत्यक्ष कहते हैं, प्रवचन कहते हैं, प्रारूपता कहते हैं या प्रत्येक कहते हैं। तो प्रत्येक तो बिल्कुल नहीं कहते हैं, प्रवचन प्रारूपता ये सब कट जाएगा आपका। आंसर की बात करते हैं तो प्रत्यक्ष आपका ए वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अब यहाँ से हमारे प्रश्न स्टार्ट हो रहे हैं इंग्लिश के। तो पैराग्राफ तो यहाँ पर बहुत बड़ा है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ।
तो इतना पैराग्राफ हम पढ़े बिना ही डायरेक्ट प्रश्नों को पढ़ेंगे, समझेंगे और उत्तर को जो है वो जानेंगे। प्रश्न आपका है which captain got run out in the Edgbaston game. ये पैराग्राफ के अकॉर्डिंग ही है, तो जो रूट जो है आपका ये बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। अगला 42 प्रश्न है जो कि आप बिना पैराग्राफ के आंसर बता सकते हैं। प्रश्न आपका है कि आपको प्रेपोजिशन यहाँ पर बताना है कौन सी जो है वो आएगी। Why are you always so suspicious dash me, to me, with me, of me, for me. इस प्रकार से चार ऑप्शन दे रखे हैं, बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। चलिए बात करते हैं आंसर की। तो आपका ऑप्शन यहाँ पर ऑफ जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। सस्पिशियस जो ये है वर्ड, ये किसी व्यक्ति या वस्तु के प्रति संदेह व्यक्त करने के तौर पर हम यूज करते हैं, तो इसके साथ ऑफ आएगा। Why are you always so suspicious of me. अगला देखते हैं आपका 43 प्रश्न, I am sure that principal dash in his room, should be, can be, must be या फिर माइट बी। बताइए इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं ऑप्शन ए बी सी डी में से, तो आंसर आपका यहाँ पर सी वाला मस्ट बी जो है वो सही हो जाएगा। एक चीज ये भी समझिए, शुड भी हो गया या फिर मस्ट भी हो गया या फिर आउट करके भी लिखा रहता है ओ यू जी एच टी, ये सब जो है वो चाहिए के अर्थ में यूज होते हैं। अब तीनों में फर्क क्या होता है, जो शुड वाला ये सामान्य कथन के रूप में, आउट जो है ये आपका नैतिकता या ईश्वरीय कथन, कथन हो गया, कोई बाध्यता हो गई, उन सभी सेंस में। मस्ट भी जो है वो अवश्य होना चाहिए, निश्चितता के संदर्भ में यूज किया जाता है। तो यहाँ पर क्या है, I am sure that principal must be in his room, इस टाइप से आपका सी वाला आंसर सही होगा। इस श्योर से भी वर्ड आप जो है वो समझ सकते हैं। 44 प्रश्न आपका है, इनडायरेक्ट फॉर्म जो है आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर सही दे रखा है। Are you man, are you the manager, comma inverted comma, question mark और I said, इस टाइप से आपको एक सेंटेंस दे रखा है जिसका आपको बताना है इनडायरेक्ट फॉर्म इनमें से कौन सा जो है वो सही होगा। ये जो आपका दे रखा है ये डायरेक्ट फॉर्म में जो है वो दे रखा है। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन वर्ड यूज हुआ है इससे आप ये समझे कि जो सेड यहाँ पर दे रखा है I said, इस सेड की जगह क्या हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क पूछा जा रहा है ना आर यू द मैनेजर, तो आस्क्ड हो जाएगा, जो कि चारों में ही दे रखा है। दूसरी चीज, कंजक्शन यानी कि इन दोनों सेंटेंस को जोड़ने के लिए क्या यूज होता है इस प्रकार के इंट्रोगेटिव सेंटेंस में, तो वेदर का यूज होता है। तो वेदर आप देखेंगे यहाँ दे रखा है, यहाँ पर हिम के साथ दे रखा है, यहाँ भी दे रखा है और यहाँ भी दे रखा है, और यहाँ पर हिम भी आपका आएगा जो चारों में दे रखा है। अब I said him weather, अब इसके आगे are you the manager का क्या चेंज होगा, is M R किसमें चेंज होता है, आपका वॉज वर में चेंज होता है। तो वॉज वर में देखेंगे सी वाले में भी नहीं है, डी वाले में भी नहीं है, ए या बी में से एक में वॉज दे रखा है, एक में वर दे रखा है। तो यहाँ पर हमारा चेंज होने के बाद ही हो जाएगा, तो इसलिए ही के साथ आपका वॉज यूज होगा। तो I asked him whether he was the manager, A वाला आपका आंसर यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 45, your body uses water for fat, the voice in the above sentence has been correctly managed in. आपको बताना है कि इनमें से इसका करेक्ट फॉर्म कौन सा होगा। एक सेंटेंस दे रखा है और इस सेंटेंस के चार यहाँ पर अन्य सेंटेंस इसी के ही दे रखे हैं, आपको सही जो है वो बताना है। तो चलिए ऑप्शन एबीसीडी में से बात करते हैं आंसर की। तो आपका डी वाला यहाँ पर सही होगा, water is used for fat by your body. तो आपने देखा कि ये आपका पासिव वॉइस यहाँ पर दे रखा है, क्योंकि वॉइस देखिए प्रश्न में पूछा गया था ना। आप पूरे एग्जाम में जितने भी प्रश्न आ रहे हैं उनका एक पैटर्न देखना है कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट का एक प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है, एक्टिव पासिव का एक प्रश्न देखने को मिल रहा है। इस टाइप से ही आपको अपनी प्रिपरेशन भी जो है वो रखनी होगी। वाटर मैंने बताया था कि किस टाइप से सब्जेक्ट आपका ऑब्जेक्ट बन जाता है, तो water is used for fat by your body, इस टाइप से आपका बदल जाएगा। इंग्लिश के प्रश्न हमारे पांच ही आते हैं। अब लास्ट के पांच प्रश्न आपके हम रीजनिंग पोर्शन के देखेंगे। और वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, आपके लिए इतनी सारी मेहनत की जा रही है, तो आप सभी का वीडियो पर एक लाइक तो बनता ही है। तो जितने भी लोग अभी नए आए हों, वीडियो को लाइक ना किया हो, सभी लोग लाइक अवश्य करते रहिएगा और लोग साथ शेयर करते रहिएगा, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइएगा। तो देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि इन तीनों में अन्य से जो है वो भिन्न कौन सा है। हल्का गुलाबी, बैंगनी, हरा स्तंभ, इस टाइप से चार नाम दे रखे हैं और नीचे ऑप्शन में दे रखा है सी बी डी ए करके, तो आपको बताना है इनमें से भिन्न कौन सा है। हल्का गुलाबी, बैंगनी, हरा और स्तंभ, इस टाइप से नाम दे रखे हैं। तो आप आसानी से बता ले जाएंगे कि तीन यहाँ पर रंग दे रखे हैं, ये, ये और ये, और डी वाला आपका नहीं दे रखा है, यानी कि यहाँ पर आपका सी वाला आंसर सही होगा क्योंकि उसके अंदर डी दे रखा है। देखिए इन्होंने ऑप्शन में भी इस टाइप से बदला है, ऊपर भी ए बी सी डी है, अंदर भी ए बी सी डी है, तो सी वाला यहाँ पर सही होगा क्योंकि डी वाला जो है इसमें स्तंभ दे रखा है, यही जो है वो अलग है। अगला देखते हैं प्रश्न आपका है, नीचे दिए गए कथन में ए और बी दो कथन दे रखे हैं और ये कथन या तो स्वतंत्र कारण हो सकते हैं या स्वतंत्र कारण या सामान्य कारण के परिणाम हो सकते हैं। इनमें से एक कथन दूसरे कथन का परिणाम हो सकता है। दोनों कथन को आपको पढ़ना है और तय करना है कि क्या यहाँ पर सही होगा। ये दो कथन दे रखे हैं और इस पर बेस्ड क्वेश्चन किस टाइप से दे रखे हैं, इसको एक बार देख लीजिए। यदि कथन एक कारण है और कथन बी उसका परिणाम है, या बी कारण ए कथन उसका परिणाम है, या दोनों कथन है और किसी स्वतंत्र कारण के परिणाम है या किसी सामान्य कारण के परिणाम है, इस टाइप से। अब दोनों को पढ़ लेते हैं। पहला कह रहा है कि दिन भर शहर के प्रभावित जो क्षेत्र हैं उनमें पथराव की छिटपुट जो घटनाएँ हैं वो हुई हैं। ये पहला दे रखा है। दूसरा कह रहा है कि शहर के जो प्रभावित क्षेत्र हैं उनसे बहुत से घायल लोगों को पास के अस्पतालों में लाया गया था। ये दूसरा दे रखा है। अब आप स्वयं से सोचिए कि इसमें कौन सी जो है कंडीशन जो है वो फुलफिल्ड होगी। तो पहले पथराव हुआ होगा जिसमें लोग घायल हुए होंगे और तभी तो उन्हें अस्पताल ले जाया गया होगा। इतना आपको दोनों का जोड़ कर आप समझेंगे तो यानी कि जो पहला है ये आपका कथन ए कारण में आ जाएगा और जो उसका परिणाम है वो आपका बी में आ जाएगा। देखिए ए वाले में दे भी रखा है, यदि कथन ए जो है कारण है और कथन बी जो है उसका परिणाम है। एक बार मैं फिर से इस चीज को समझाने का प्रयास करता हूं कि जो यहाँ पर पहला वाला ए वाला दे रखा है ये रीजन हुआ होगा कि बहुत सी पथराव की घटनाएं हुई होंगी, जैसे कोई पर्टिकुलर चीज को लेकर हो गई घटना, तो ये एक रीजन है। अब इसका परिणाम क्या हुआ, जब हो गई घटनाएं तभी तो आप अस्पतालों में ले जाएंगे आज जो घायल लोग हैं, तो आपने समझा ए आपका यहाँ पर कारण है और कथन भी उसका जो है वो परिणाम है। यही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। 48 प्रश्न देखते हैं, एंटीबायोटिक टैबलेट्स का यूज आंत के जीवाणुओं को अस्थिर जो है वो कर देता है, ये आपका कथन कह रहा है। नीचे उसके संबंध में अभी कथन कार्रवाई दे रखी है कि आंत में लाभकारी जीवाणु होते हैं और दूसरा कह रहा है आंत का स्वास्थ्य होना शरीर के स्वास्थ्य होने के लिए सबसे आवश्यक है। तो ये दो आपको दे रखे हैं। अब बताना आपको क्या है, बताना आपको ये है कि केवल दो इसमें अंतर्निहित है, कि एक और दो दोनों अंतर्निहित है, केवल एक या तो दोनों ही नहीं है, ना तो पहला ना तो दूसरा। तो कथन पढ़िए और उसके नीचे जो पॉइंट दो दे रखे हैं उसके आधार पर आपको आंसर जो है वो बताना है। तो एंटीबायोटिक टैबलेट्स जो है उनका यूज आंत के जीवाणुओं को अस्थिर जो है वो कर देता है। आंत में लाभकारी जीवाणु होते हैं, बिल्कुल आपका इस कथन में बात की गई है, परंतु जो दूसरा है ये इसके अंतर्निहित नहीं है कि आंत का स्वास्थ्य होना शरीर के स्वास्थ्य होने के लिए सबसे आवश्यक है। ये तो सही है कि स्वास्थ्य होने के लिए आवश्यक है, पर प्रश्न में अंतर्निहित पूछ रहा है तो दूसरा वाला इसमें अंतर्निहित नहीं है, केवल पहला वाला है। तो उस आधार पर आपका सी वाला सही होगा कि केवल पहला ही अंतर्निहित जो है वो है। 49 प्रश्न देखते हैं कि आपको एक श्रृंखला दे रखी है, फोर डब्ल्यू एक्स जेड इस टाइप से पूरी दे रखी है। आपको ये जो श्रृंखला दे रखी है इसमें दाएं से आठवें पद के बाईं ओर पांचवां पद आपको बताना है।
इस टाइप के प्रश्न भी आपको रीजनिंग में देखने को मिलते हैं। तो श्रृंखला में दाएँ से आठवां, बायां किधर होगा, इस तरफ़ होगा, दायां किधर होगा, इस तरफ़ होगा। अब दाएँ से आठवें की बात हो रही है तो यहाँ से हम चलना स्टार्ट करते हैं आठ नंबर तक। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ पर आपका एम आ रहा है। उपरोक्त श्रृंखला में दाएँ से आठवां पद, तो दाएँ से आठवां पद एम है। इसके बाईं ओर, अब बाईं ओर मैंने बताया इस तरफ़ है और दाईं ओर उस तरफ़, तो इसका बायां किधर होगा, इस तरफ़ होगा। तो इसके बाईं ओर पांचवा पद आपको देखना है, तो पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद और पांचवा पद ओ आपका दे रखा है और यही तो आपसे पूछा गया है, तो आपका ए वाला ऑप्शन ओ यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। आसान सा प्रश्न है, देखने में रीजनिंग कठिन लगती है पर रीजनिंग ऐसा पोर्शन है तो पाँच यहाँ पर नंबर आ रहे हैं तो पाँच में पाँच आने चाहिए आपके पूरे। देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न, और इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे। वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल से जो भी ना जुड़े हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, Balaji Study Adda सर्च करके टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। पचास नंबर प्रश्न जल्दी से सब लोग लगाइए फटाफट और बताइए कि कौन सा इनमें से सही होगा। तब तक मैं प्रश्न पढ़ता हूं कि आठ बजे घड़ी की दोनों सुइयों के बीच जो कोण है वो आपको बताना है कि कितने डिग्री का होगा। यहाँ पर हम एक घड़ी बना लेते हैं और इस टाइप से यहाँ पर बारह बजेंगे और इस टाइप से यहाँ पर जो है वो आठ बजेंगे। यहाँ पर जो है सुई यहाँ गई है, ये सुई यहाँ पर आई है। यहाँ पर आपका नौ हो जाएगा, यहाँ पर आपका दस हो जाएगा और यहाँ पर आपका ग्यारह हो जाएगा। अब जो एक छोटी सी वैल्यू है वो आपको पता होना चाहिए कि एक मिनट जो है इसमें कितने डिग्री का कोण बनता है। एक मिनट में छह डिग्री का कोण जो है वो बनता है। इसको निकालने का भी पूरा प्रोसीजर होता है, पर हम यहाँ पर प्रश्न की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो डायरेक्ट मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर जितना भी आप देखते हैं एक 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 जितना भी पूरा मिनट बनता है तो प्रत्येक एक मिनट पर छह डिग्री का कोण बनता है। और आपसे यहाँ पर कोण का मान ही पूछा गया है कितने में, आठ बजे जो घड़ी की दोनों सुइयाँ हैं, एक ये वाली सुई एक ये वाली सुई, इनके बीच। तो अब आठ और बारह के बीच में आप सबसे पहले देखेंगे मिनट कितने हैं, तो आठ से नौ दस मिनट, नौ से दस दस मिनट। घंटे वाली सुई नहीं, आपको मिनट देखने इस चीज का ध्यान दीजिएगा। आप ये ना सोचिएगा कि ये घंटे वाली सुई आठ से नौ पे आएगी तो पूरा एक घंटा लग जाएगा, हम मिनट की बात कर रहे हैं। आठ से नौ, नौ से दस, दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, टोटल कितना मिनट है, बीस मिनट है। पांच दस पंद्रह बीस, तो टोटल बीस मिनट है, ठीक है।
और मैंने आपको बताया क्या कि एक मिनट में छह डिग्री का कोण बनता है तो 20 मिनट में कितने का बनेगा? 20 गुणे छह करेंगे तो 20 गुणे छह आपका 120 हो जाएगा तो 120 डिग्री आपका आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इतना आसान सा प्रश्न था, आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। बस एक छोटी सी वैल्यू आपको यहाँ पर जो है ये याद रखनी होगी, बी वाला आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं चीजें आपको समझ में आई होंगी। फिर भी यदि किसी चीज में कोई कंफ्यूजन हो तो वीडियो के मेन कमेंट में टाइप टाइप करके अवश्य जो है वो पूछ लीजिएगा। अब देख लेते हैं वो प्रश्न। तो वो प्रश्न जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक न एक प्रश्न पूछते हैं, तो इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न है जिसका आंसर आपको वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताना है, जो कि करंट अफेयर पोर्शन से हम पूछ रहे हैं, क्योंकि इसके आगे के जो 25 प्रश्न है उसमें करंट अफेयर पोर्शन आपका है और वहीं से हम ये प्रश्न जो है वो पूछ रहे हैं। इसके आगे के जो 25 प्रश्न कराएंगे उसमें हम इसका आंसर जो है वो बताएंगे। तो भारत में बहत्तरवें गणतंत्र दिवस जो कि इस बार मनाया गया, उसके परेड में किस देश के त्रिसेवा बल दस्ते ने जो है वो भाग लिया? ए ऑप्शन है श्रीलंका, बी ऑप्शन है भूटान, सी ऑप्शन है बांग्लादेश और डी ऑप्शन है नेपाल। तो अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके अवश्य बताइए। यदि आपको नहीं पता है तो कोशिश ये कीजिए खुद से जाकर सर्च कीजिए गूगल पे और आप देखेंगे सर्च करने से चीजें याद हो जाती हैं, और उसके बाद वीडियो के मेन कमेंट में आंसर जो है बताइएगा। लाइव टाइमिंग दो है, दोपहर के तीन बजे, और जो पेट के एग्जाम के लिए आप प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं इसकी लाइव टाइमिंग है शाम के आठ बजे। तो लाइव आकर भी प्रश्नों की प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। तो मिलते हैं चलिए अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।